Hello guys, welcome back to my channel. तो एक update है government college of art Chandigarh की ओर से। देखिए गाइस, उसके जो एलिजिबल जो कैंडिडेट हैं उसकी लिस्ट आ गई है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और कुछ उसके अंदर कुछ बच्चे सेलेक्ट हुए। ये सिलेक्शन जो है ये सिर्फ entrance के लिए सिलेक्शन है, ना कि आपके admission के लिए। जितने भी स्टूडेंट्स ने फॉर्म फिल करे थे, तो जितने भी स्टूडेंट के फॉर्म थे और जो उसके अंदर सेलेक्ट हुए, लाइक कोई प्रॉब्लम नहीं है उनके फॉर्म में या कुछ जैसे पेमेंट इशू हो गया, कोई मिस्टेक नहीं है, तो उन लोगों को सेलेक्ट कर लिया गया है entrance के लिए। ठीक है, government college of art Chandigarh के entrance के लिए। तो एक notice आया है, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ साइड में, इधर देखिए साइड में आपको दिख रहा है notice. इस notice के अंदर लिखा हुआ है कि जिस टाइम आप entrance test के लिए जाएंगे chandigarh के लिए, ठीक है, chandigarh bfa और dfa दोनों के ही हैं उसके अंदर। तो जैसे ही आप entrance देने के लिए जाएंगे तो साथ में आपको जितने भी आपने डॉक्यूमेंट्स इसके अंदर लगाए होंगे अपने, लाइक जैसे टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, ठीक है, और अपना एड्रेस प्रूफ के लिए हो गया, आधार कार्ड हो गया, और अपना S C S T O B C का सर्टिफिकेट हो गया, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स, वो सब डॉक्यूमेंट्स की आपको एक जीरोक्स करानी होगी, एक सेट बनाना होगा फोटोकॉपी का, और हर फोटोकॉपी पर आपको सेल्फ अटैच करनी है। और साथ में ही जो आपका रोल नंबर है जो आपके एडमिट कार्ड के अंदर लिखा हुआ होगा, वो हर पेपर के ऊपर आपको डालना है। जो भी आपकी जीरोक्स कॉपी होगी, जो फोटो जो आपने एक सेट बनाया अपने डॉक्यूमेंट्स का, उसके ऊपर सभी पर आपको लिखना पड़ेगा अपने डॉक्यूमेंट्स के ऊपर अपना रोल नंबर, ठीक है। और वो पूरा का पूरा सेट जो है जिस टाइम पे आप एंटर करेंगे, जहां पर भी आपका सेंटर होगा chandigarh के अंदर, तो वहां पर एक गेट के पास में एक बॉक्स रखा हुआ होगा, तो उसके अंदर आपको उसको उसमें डालना होगा। ऐसा ही कुछ लिखा हुआ है इस notice के अंदर, तो आप और अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। मैं नीचे सारे लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, और जैसे ही इसका एडमिट कार्ड आता है निकलना, तो आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं उसके बारे में भी update दे दूंगा आपको। तो जैसे ही इसका एडमिट कार्ड आएगा तो आप एडमिट कार्ड निकाल कर, और एडमिट कार्ड की भी एक फ़ोटोकॉपी लगा दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी ओरिजिनल तो अपने पास ही रखिएगा सारे डॉक्यूमेंट्स। अभी सिर्फ इन्होंने सेट मंगाया है उसके अंदर, ठीक है। जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स आपने इसके अंदर लगाए होंगे जिस टाइम आपने फिल किया होगा, बेसिक डॉक्यूमेंट्स ही होते हैं, लाइक जैसे कि आपकी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, या आपने ग्रेजुएशन किया है उसकी मार्कशीट हो गई, ठीक है। और साथ में ही जो आपका S C S T O B C वो हो गया, और आपका आधार कार्ड हो गया I D proof के लिए, और एड्रेस प्रूफ के लिए आप इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह जो भी चीज़ है, इन सब की जो है फोटोकॉपी पूरा सेट बनाकर उस पर सभी पर आपके साइन होने चाहिए, और साथ में ही सभी के ऊपर आपका रोल नंबर भी लिखा हुआ होना चाहिए। उस पूरे सेट को आप उस बॉक्स के अंदर डालेंगे, जिस टाइम आप entrance देने जाएंगे, entrance के गेट पर ही रखा हुआ होगा वो बॉक्स, तो उसके अंदर आपको इसको डाल देना है। ये शायद इसलिए हो रखा है क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से सारा एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है ऊपर नीचे हो गया है, तो इस चीज़ को कि टच में ना आए इस वजह से उन्होंने वहीं पर वो रख लिया है। जैसे जिस बच्चे का सिलेक्शन भी हो जाएगा तो उसी हाथ पे वो क्या करेंगे, वेरिफिकेशन भी कर लेंगे उस टाइम पे। फिर आपको शायद ओरिजिनल के लिए भी बुलाएं, वो ओरिजिनल दिखाने के लिए। तो अभी वो पूरा सेट रख रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। और एक चीज़ मुझे और अच्छी लगी इसके अंदर कि इन्होंने इस बार ऑब्जेक्ट ड्राइंग और अपना theory test भी दिया है, ठीक है। तो theory test और ऑब्जेक्ट ड्राइंग लाइक जैसे स्टिल लाइफ होगी इसके अंदर entrance के अंदर। college of art में क्या हुआ था, दिल्ली college of art में theory बेस पे ही सिलेक्शन हो गया, जो कि देखो सही नहीं है, मैं तो इसके खिलाफ हूँ, खिलाफ था, हूँ और रहूँगा, ठीक है। theory बेस पे नहीं होना चाहिए, कुछ ना कुछ वो भी लोग ऐसे कर सकते थे कि जहाँ पर सेंटर पड़ा है उधर ही वो रख लें अपना, कोई एक स्टिल लाइफ करा लेते तो कुछ नहीं जाता उसमें, और अच्छा भी होता। कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे, मैं काम देखता था उनका, वो मेरे को भेजते थे, बड़ा यानी कि इतना हाई स्किल काम था, तो वहाँ वो लोग रह गए। ज़रूरी नहीं है कि भाई उनकी परसेंटेज अच्छी रही नहीं रही, क्या रीज़न हो सकता है, क्या उनकी कंडीशन रही हो उस टाइम पे, वो इतना अच्छे से प्रिपेयर ना कर पाए हो अपने ट्वेल्थ की मार्क्स मार्क्स के लिए, तो बट वो अब उसको फिल फिल आउट कर रहे हैं इस चीज़ को। तो ये भी चीज़ सोचना चाहिए, खाली नंबरों से सिलेक्शन करना भाई ठीक नहीं है, ये तो गलत है। और एक जो पेपर आया था, मैंने वो भी जो उसके बारे में सुना भी था, वहाँ पे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी। तो ये भी चीज़ है कि first time college of art Delhi ने ये सब चीज़ कंडक्ट कराया था online exam, तो उनको भी कुछ पता चला होगा, मिस्टेक हुई होंगी, तो उसको वो ठीक भी करेंगे आने वाले टाइम में। तो भाई गाइज यही था अपना जो chandigarh की जो update थी। तो जैसे एडमिट कार्ड आएगा उसके भी मैं update दे दूंगा, और ऐसी update पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा guys. Thank you, thank you for watching.